बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव में कह रहे हैं कि classroom है जिसमें चार बच्चे बैठे हैं फोर डिफरेंट पॉइंट्स पे, A B C D, ठीक है। अब देखो तुम बच्चों ये कोऑर्डिनेट्स मैंने कैसे निकाले हैं, तो इसको और देख लेते हैं ज़रा, समझते हैं। देखो बुक में तुम्हारे पास ये फिगर है ए का, देखो ठीक है, इसमें एक्स एक्सिस पे कहाँ आ रहा है, थ्री पे आ रहा है बच्चों, तो मैंने इसलिए एक्स एक्सिस पे एक्स कोऑर्डिनेट इसका थ्री लिख दिया, ठीक है, आसान है समझना। फिर तुम्हारा वाई एक्सिस फोर पे है, ठीक, तो मैंने क्या करा, ए के पॉइंट्स क्या ले लिए, वाई कोऑर्डिनेट इसका फोर ले लिया, उसी तरीके से बी का लिया, सी और डी का ले लिया, ठीक है। मैंने ऐसे करके इसके कोऑर्डिनेट्स लिख लिए हैं, राइट। चलो अब क्या हुआ, दो लड़कियां, दो friends आई, चंपा और चमेली इस रूम पे, रूम में। तो चंपा ने कहा कि भाई ये जो बच्चियां बैठी हैं, ये चार जो बच्चे बैठे हैं, तो ये जो है they are forming a square, ये स्क्वायर बना रहे हैं। अब चमेली ने कहा कि नहीं भाई ऐसा नहीं है, ये स्क्वायर नहीं बनना है, ठीक। तो क्या तरीका है बच्चों ये चेक करने का कि ये स्क्वायर बन रहा है या नहीं बन रहा है? चलो अभी हम देख लेते हैं। चंपा कह रही है भाई ये स्क्वायर है और चमेली कह रही है स्क्वायर नहीं है, ठीक है। तो तुम्हें बताना है कौन सही बोल रहा है, ठीक। तो मैं क्या करती हूँ बच्चों, डिस्टेंस फॉर्मूले से हम इन सब का डिस्टेंस निकाल लो तो पता चल जाएगा is it forming a square और नॉट, ठीक। तो देखो बच्चों ए का क्या क्या है, ए का है थ्री कॉमा फोर और बी का क्या पॉइंट्स है सिक्स कॉमा सेवन, ठीक। मैं क्या करती हूँ, ए बी निकाल लेती हूँ सबसे पहले। तो मैंने इसको मानो एक्स वन, इसको मानो वाई वन, इसको मानो एक्स टू, इसको मानो वाई टू, ठीक है। अब ए बी का डिस्टेंस निकाल लो, A B is equal to under root x two, एक दफ़ा लिख देते हैं हम, x two minus x one का स्क्वायर, डिस्टेंस फॉर्मूला यही है, y two minus y one का स्क्वायर, ठीक है। ये हो जाएगा under root six minus three है कि नहीं, सिक्स माइनस थ्री का square plus seven minus four, y two तुम्हारा सेवन है, वाई वन फोर है, सिंपल मैंने ऐसे सब्ट्रैक्ट कर दिया। This is three का square plus four minus three is seven minus four is three, three का स्क्वायर, ये हो जाएगा under root three three ज़ार nine plus three three ज़ार nine, nine to ज़ार एटीन। इसको मैं कैसे लिख सकती हूँ, एटीन को कैसे लिख सकती है, three into three, three three ज़ार नाइन इंटू टू लिख सकती है, है कि नहीं। ये एक पेयर बन रहा है तो मैंने थ्री बाहर ले लिया, रूट टू अंदर कर लिया, ठीक। ए बी तुम्हारा आ गया थ्री रूट टू, लिख दो A B three root two, सही। चलो अब हम आगे चलते हैं। अब हम एक काम करते हैं बच्चों, अब निकाल के देखते हैं ज़रा हम ए सी निकाल, नहीं सॉरी, अब हम निकालेंगे बी सी निकालते हैं, ठीक है। चलो बी तो तुम्हारे पास है, सी लिख देती हूँ मैं इधर। सी के कोऑर्डिनेट्स क्या हैं, नाइन कॉमा फोर। देखो इसको x two x y one ले लिया, मैं इसे रब करके जो है कुछ और नहीं कर रही है ना, तो इसको मैं सिंपल वाई वन और वाई टू ले लेती हूँ। तुम्हारी मर्जी, तुम जैसा चाहो, जिसको एक्स वन जिसको एक्स टू करना चाहो तुम्हारी मर्जी। अब मैं बी सी निकालती हूँ। डिस्टेंस फॉर्मूला दोबारा लिखने की ज़रूरत नहीं है। X two minus x one, six minus nine का square plus seven minus four का स्क्वायर, ठीक है, six minus nine is minus three का स्क्वायर, this is three का square, three three ज़ा nine plus three three ज़ा nine, this is root eighteen. क्या आया फिर से थ्री रूट टू है कि नहीं, ये भी हो गया थ्री रूट टू, सही है। अब निकालते हैं हम, बी सी आ गया हमारा, सी डी निकालते हैं। चलो सी डी, डी देख लो, डी क्या पॉइंट्स है बच्चों, सिक्स वन है ना, ठीक है। चलो इसको एक्स वन लो, इसको वाई वन लो, डी को इसको एक्स टू लो, इसको वाई टू लो, सी डी निकालो ज़रा सा। X two minus x one, six minus nine का square plus one minus four का square, this is root minus three का स्क्वायर प्लस माइनस थ्री का square, three three ज़ा nine plus three three ज़ा नाइन। मुझे तो फिर से ये जो है एक, अभी तक तो देखो सारी साइड्स इक्वल है, है कि नहीं, ठीक है। अभी तो मुझे स्क्वायर ही लग रहा है। चलो एक और देखते हैं हम, ए डी है कि नहीं, ए डी को भी चेक कर लेते हैं, है ना। चलो ए क्या है, थ्री कॉमा फोर, इसको एक्स वन मान लो, इसको वाई वन मान लो, ठीक। ए डी चेक करो, X two minus x one, six minus three का square, y two minus y one, one minus four का स्क्वायर, ठीक। Six minus three is three, three का स्क्वायर, वन माइनस ये माइनस थ्री का स्क्वायर, ये रूट फिर से थ्री प्लस थ्री का स्क्वायर नाइन, थ्री का माइनस थ्री का स्क्वायर भी नाइन ही होगा, minus three into minus three है कि नहीं। तो ये बच्चों कितना हो जाएगा रूट एटीन, मतलब फिर से थ्री रूट टू, ठीक। अब देखो बच्चों अभी तक तो सारी साइड्स तुम्हारी इक्वल आई हैं, लेकिन अब दो केसेस हैं। क्या ऐसा भी तो हो सकता है ये स्क्वायर ना हो, ये रोम्बस हो, हो सकता है ना भाई। रोम्बस के भी तो सारी साइड्स इक्वल होती हैं और स्क्वायर की भी, है कि नहीं। तो अब क्या करोगे तुम, डायगनल्स फाइंड आउट कर लो। अगर डायगनल्स तुम्हारे इक्वल हैं तो ये हो गया तुम्हारे पास स्क्वायर, अगर डायगनल्स डिफरेंट हो तो क्या हो जाएगा ये रोम्बस, ठीक है। यहाँ से तुम्हारा एक टेस्टिंग टाइम है, बहुत सारे बच्चे यहीं पे छोड़ के इसे स्क्वायर बोल देंगे, है कि नहीं, लेकिन तुम्हें क्या करना है, इसके डायगनल्स और चेक करने हैं। बात क्लियर हुई? यहीं छोड़ोगे तो हो सकता है ये रोम्बस और स्क्वायर ना हो। चलो अब हम क्या करते हैं, इसके डायगनल्स और चेक करते हैं।
डायगोनल्स हो जाएंगे ए सी और बी डी। तो ए सी कितना हो जाएगा, देखो ज़रा सा, ए सी, सी पॉइंट क्या है nine comma four, nine comma four, ठीक। X two minus x one, nine minus three का square plus four minus four का स्क्वायर, ठीक है। तो ये हो जाएगा नाइन माइनस ये हो गया सिक्स, सिक्स का स्क्वायर, ये तो ज़ीरो ही हो गया, सिक्स सिक्स are thirty six है ना। तो ये कितना हो जाएगा रूट थर्टी सिक्स मतलब सिक्स, ठीक। आओ अब निकालते हैं, बी डी निकालते हैं। बी डी पूरी रब होगा, चलो बी पॉइंट है तुम्हारा सिक्स कॉमा सेवन और डी पॉइंट है तुम्हारा six comma one. Let it be x one y one, x two y two. तुम्हें निकालना है B D. X two minus x one, six minus six का square plus one minus seven का square, six minus six is zero, one minus seven is minus six का स्क्वायर, माइनस सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स है कि नहीं, minus six into minus six positive हो जाएगा, ये हो गया सिक्स।
इसका मतलब क्या है, तुम्हारे डायगोनल्स भी सेम है।
This shows that all four sides are equal, sides are equal, diagonals A C and B D are also equal. इसका मतलब क्या हुआ कि A B C D are vertices of a square, ठीक है। इसका मतलब ये कि स्क्वायर बना रहा है और A B C D vertices हैं एक स्क्वायर के, ठीक है बच्चों, आराम से समझ में आया। मैंने बहुत सुकून से तुम लोग को समझाने की कोशिश करी, I hope अच्छे समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। अब हम चल रहे हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर।